Hello everyone, welcome to my channel Cupid hidden talent. आज हम बात करने जा रहे हैं गर्मी के एक ऐसे पौधे के बारे में जिसे हम sunflower या सूरजमुखी के नाम से जानते हैं। देखने में बहुत ही सुंदर दिखता है। जैसा कि नाम से ही हम इसके बारे में काफ़ी कुछ समझ सकते हैं कि ये सन का प्लांट है, मतलब कि इसे फुल डे सनलाइट चाहिए होती है ग्रो करने के लिए। यानी कि ये सिर्फ उन्हीं रीजन्स में ही अच्छे से ग्रो हो सकता है जहाँ पे sunlight at least 3 to 4 month तक रहती है। ठीक है, तो अब सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी सॉइल को कैसे रेडी करते हैं। तो इसकी सॉइल रेडी करने के लिए हमें 2:2 फॉर्म में चाहिए होता है, यानी कि 2 पार्ट सॉइल होना चाहिए और 1 पार्ट आपका फर्टिलाइज़र। फर्टिलाइज़र में आप कोई भी ऑर्गेनिक कंपोस्ट यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि kitchen compost, cow dung manure या वर्मी कंपोस्ट, या और भी बहुत सारे फर्टिलाइज़र्स मार्केट में अवेलेबल हैं, आप उनको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन चूँकि आप घर पे इन चीज़ों को कर रहे हैं तो आपको बहुत ये ध्यान देना है कि आप ऑर्गेनिक कंपोस्ट ही यूज़ करें। ऐसा कोई कंपोस्ट यूज़ ना कर लें जो कि आपके एनवायरनमेंट को और ज़्यादा पॉल्यूटेड कर दे। ठीक है, बेहतर ये होगा कि आप घर पे अगर कंपोस्ट रेडी कर पाएँ तो वो बहुत अच्छा होगा। मैं किचन कंपोस्ट के बारे में अपनी एक वीडियो आपसे शेयर करूँगी बहुत जल्द ही कि किचन कंपोस्ट घर में कैसे बना सकते हैं। ठीक है, लेकिन अभी हम बात करते हैं इस प्लांट के बारे में। ठीक है, ये प्लांट इतना आसानी से ग्रो करता है कि इसे बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। इसे हम अगर सीडलिंग के टाइम पे इसमें केवल फर्टिलाइज़र दे दें और बाकी टाइम हम केवल इसमें अच्छे से पानी या इसमें अच्छे से सनलाइट इसको मिलती रहे तो इसे हमें बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, क्योंकि ये हाइट में बहुत ज़्यादा कभी कभी लंबे हो जाते हैं, यानी कि 6 to 8 feet तक लगभग लंबे हो जाते हैं। वैसे तो इनकी हाइट 4 फीट से स्टार्ट होकर के 8 फीट तक भी जा सकती है। ये डिपेंड करता है कि सॉइल की किस टाइप की कैटेगरी है या किस टाइप का हमने फर्टिलाइज़र उसमें यूज़ किया है या किस पॉट में हम उस प्लांट को ग्रो कर रहे हैं। ये उन रिसोर्सेज पे डिपेंड करता है जो उसको मिल रहे होते हैं। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि हम इसे घर पे बहुत आसानी से ग्रो कर लेंगे। वो आप चाहे तो आपके पास जो भी रिसोर्स अवेलेबल हैं आप उन रिसोर्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास में मड एरिया अवेलेबल है तो आप इसे क्यारियों में लगा सकते हैं, और लेकिन अगर आपके पास में मड एरिया अवेलेबल नहीं है, आप इसे केवल पॉट में लगाना चाहते हैं तो आप किसी भी तरीके के पॉट में उसको लगा सकते हैं। वो चाहे आपके पास स्मॉल साइज़ पॉट हो या थोड़ा सा बिग साइज़ पॉट हो। अगर बिग साइज़ पॉट है तो आप उसमें 2 या 3 या 4 जिस टाइप का आपका प्लांट है, क्योंकि इसके प्लांट के जो सीड होते हैं वो मैक्सिमम 6 इंच के डिफरेंसेस में आप उनकी सीडलिंग कर सकते हैं। मतलब कि एक सीड लगाने के बाद में दूसरा सीड लगाने के लिए आपको 6 इंच का डिफरेंस लेना होगा, जिससे कि जब आपका प्लांट ग्रो करे तो वो उसको प्रॉपरली स्पेस मिल जाए और वो बहुत आसानी से डेवलप हो पाए। ठीक है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि मेरे सीड जो लगाए हुए थे उनमें अब फ्लावर्स आने स्टार्ट हो गए हैं और ये बहुत अच्छा बर्ड फीडर भी है। इससे काफ़ी अधिक मात्रा में मेरे यहाँ बर्ड्स आनी स्टार्ट हो गई हैं, स्पैरोज़ वगैरह आनी स्टार्ट हो गई हैं। और ये चीज़ आप अपने घर पे भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में स्पैरोज़ वगैरह अवेलेबल नहीं हैं तो आप इनको लगाइए। स्पैरोज़ इनकी काफ़ी ज़्यादा इनके सीड्स को लाइक करती हैं और वो मे बी आपके एरिया में एंटर कर सकती हैं, जो कि इस टाइम पे हम देख रहे हैं कि स्पैरोज़ बहुत कम हो गई हैं और बहुत कम ही दिखाई देती हैं, जो कि पहले हमारे घरों में बहुत आसानी से मिल जाती थी। ठीक है, तो लेकिन जब आपका प्लांट में जो फ्लावर है वो आपका जब सूखने लगता है तो वो डाउन टूवर्ड हो जाता है, यानी कि फ्लावर जो पहले अपवर्ड डायरेक्शन में होता है वो धीरे धीरे ज़मीन की तरफ झुकना स्टार्ट हो जाता है। इसका मतलब है कि आपके प्लांट में अब सीड मैच्योर हो रहे हैं। ठीक है, तो मैच्योर यानी कि वो सीड्स अब पक रहे हैं। तो जब हम पूरी तरह से लगभग आप वीडियो में देख रहे होंगे सीड्स लगभग थोड़े से पक जाएं तो आप उनको उनके प्लांट से अलग कर सकते हैं। अलग करके किसी बकेट में रख करके उसे धूप में दिखा दें, जिससे कि वो पूरी तरह से सूख जाए।
सूखने के बाद में देख सकते हैं कि आप ये इस टाइप से लगभग हो जाते हैं और इनमें से ये हम ये इसके ऊपर की लेयर को हटा करके इस तरह से ऊपर की लेयर को हटा करके ये जो हमारा ब्लैक पार्ट है ये हमारे सीड्स ही हैं। इनको जब हम फिंगर से हटाएंगे तो ये इसमें देखिए ये सीड निकलना स्टार्ट हो गए हैं। इस टाइप से ये सीड्स निकल आते हैं। मैं आपको कुछ सीड्स निकाल करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इस टाइप के ये जो हमारे ब्लैक ब्लैक हैं ये इसके सीड हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप इन सीड्स को कलेक्ट कर सकते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए, जिससे कि जब आपको प्लांट ग्रो करना हो तो आपको सीड मार्केट से दोबारा लेने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, और एक चीज़ मैं आपको और दिखा दूं, मैंने जो प्लांट्स से इन फ्लावर को कट किया था तो मैंने उन प्लांट्स को डिस्पोज नहीं किया था, मैंने उन प्लांट्स को छोड़ दिया था। किस लिए छोड़ा था वो मैं आपको अभी वीडियो में दिखाती हूँ। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, मेरे प्लांट में छोटी छोटी ब्रांचेस और निकलनी स्टार्ट हो गई हैं, ठीक है। लेकिन अब पहले जैसे बिग साइज़ के फ्लावर्स नहीं आए हैं, वो छोटे छोटे साइज़ के फ्लावर्स आए हैं। यानी कि मैं एक सरप्राइज़ एलिमेंट आपको ये बता दूं, यानी कि आप अपने प्लांट से फ्लावर को कट करने के बाद में देखिए मैंने यहाँ से इसको ब्रांचिंग इसकी की थी, ये काफ़ी बड़ा था, काफ़ी बिग हाइट में है, देख रहे हैं। मैंने यहाँ से थोड़ी दूर से इसकी ब्रांचिंग की थी और देख रहे हैं आप कि ये लगभग एक ही ब्रांच में कितने सारे फ्लावर्स आ गए हैं ये, ठीक है। और दूसरी ब्रांच की तरफ अगर हम चलें तो दूसरी ब्रांच में देखिए, दूसरी ब्रांच में भी छोटी छोटी कलियां आनी स्टार्ट हो गई हैं जो कि अभी कुछ दिनों में खिल जाएंगी। तो इस तरह से हम उस प्लांट को पूरी तरह से डिस्पोज करके ना, क्योंकि अभी गर्मी का सीज़न तो पूरी तरह से एंड हुआ नहीं है, तो मैं केवल वन फ्लावर पे ही सेटिस्फाई नहीं थी, इस वजह से मैंने इन प्लांट्स को ऊपर से ब्रांचिंग की है, जैसे अदर प्लांट्स में बडिंग के लिए यूज़ किया जाता है, वो टेक्निक मैंने यूज़ करके इस तरह से ये देखिए ये ग्रो किए हुए हैं। मैंने देखिए थोड़ा लेट से इसकी बडिंग कटिंग की थी, तो इस वजह से इसमें अभी बहुत छोटी बड आई हुई है, लेकिन ये भी कुछ दिनों में अभी खिल जाएगी। तो आज आपने जाना कि sunflower plant की घर पर केयर किस तरह से करनी है। आगे के वीडियोस में भी मैं आपको इस तरह से प्लांट के बारे में बताती रहूँगी, तो मेरी वीडियोस एंजॉय करिए, देखिए। और आप अपने घर में भी अगर आपने सीडिंग नहीं की है कभी sunflower की, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और एक बात बिल्कुल मत भूलिएगा, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना और बेल आइकन पर सब्सक्राइब करना। Thank you, bye bye, take care.